हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं IND Hindi tech channel में। यदि आप एसबीएम बैंक के खाता धारक हैं, किसी भी आप एप्लीकेशन से जैसे हॉप मनी या फिर कोई अन्य एप्लीकेशन से एसबीएम बैंक में अकाउंट खोल रखे हैं तो आपके लिए बहुत बुरी खबर है। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाने वाला हूं कि किस तरह के अपडेट एसबीएम बैंक की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। एसबीएम बैंक की तरफ से भेजे गए मैसेज पर एक नज़र आप डालिए, जहां पर लिखा गया है कि एसबीएम बैंक डेबिट कार्ड को इंटरनेशनल एटीएम ट्रांजैक्शन में अगर आप यूज़ करते हैं तो पर ट्रांजैक्शन आपको दो सौ रुपया प्लस जीएसटी की चार्ज लागू किया जाएगा, जो कि 25 जून 2023 से, और ये बहुत बड़ी चार्ज कह सकते हैं। इसके बाद एक और मैसेज तुरंत के तुरंत प्राप्त हुआ, जिसमें बताया गया है कि एटीएम ट्रांजैक्शन अगर आप करते हैं, जो कि पाँच ट्रांजैक्शन फ्री है, और इसके बाद अगर आप करते हैं तो बीस रुपया प्लस जीएसटी आपको लगेगा। आइए देखते हैं पूरा डिटेल में कि क्या-क्या अपडेट यहाँ पर दी गई है। ये आप देख सकते हैं। वैसे मैं आपको बताऊँ तो हॉप मनी में मैंने अकाउंट खोला जिसमें एसबीएम बैंक के साथ वो टाई अप है और एसबीएम बैंक में ही अकाउंट खुलता है, तो उन्हीं की तरफ से ये जो है पीडीएफ का लिंक भेजा गया, जिस पर क्लिक करके मैंने डाउनलोड किया। आप यहाँ पर देख सकते हैं money hop SBM debit card and other charges, जिसमें मैक्सिमम क्या चार्जेस है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बताया गया रीइशुएंस ऑफ लॉस्ट, स्टोलन और डैमेज कार्ड फी, मतलब अगर आपका कार्ड लॉस्ट हो गया, खो गया, चोरी हो गया या डैमेज हो गया, तो यहाँ पर ही इशुएंस मतलब फिर से जारी करने की जो चार्ज है अप टू दो सौ पचास रुपया पर इंस्टेंस है, मतलब जितने बार भी आप जारी करवाते हैं उतना बार। इसके बाद सेकेंड नंबर में है डेबिट कार्ड का पिन अगर आप इशू करवाते हैं तो उसकी चार्जेस नहीं लगेगी। स्टेटमेंट रिक्वेस्ट करते हैं इसकी भी चार्ज नहीं लगेगी। ईमेल स्टेटमेंट में मंथली जो रहेगा वो बिल्कुल फ्री रहेगा। अकाउंट क्लोजिंग चार्ज भी आपको देना नहीं पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर एटीएम चार्जेस को देखते हैं, जो कि एक डोमेस्टिक यूजेज या ट्रांजैक्शन चार्ज रखी गई है, जिसमें इनके अपने बैंक जैसे एसबीएम बैंक के एटीएम का इस्तेमाल करते हैं तो फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन फ्री रहेंगे। वही अगर आप अदर बैंक के एटीएम यूज़ करते हैं और इसका एसबीएम बैंक का डेबिट कार्ड आप यूज़ करते हैं तो इसमें फाइनेंशियल वाला में पाँच फ्री ट्रांजैक्शन आपको मंथ में दिए जाते हैं और उसी महीने में फ्री लिमिट समाप्त होने के बाद अगर आप ट्रांजैक्शन करेंगे तो बीस रुपया पर ट्रांजैक्शन आपको देना पड़ेगा। ठीक है, ये अलग से जीएसटी वगैरह भी बातें की गई है। नॉन फाइनेंशियल जो कि डोमेस्टिक के बारे में बात कर रहा हूँ, नॉन फाइनेंशियल और फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वैसे ट्रांजैक्शन होते हैं जिसमें लेन देन वाली बात होती है, जैसे कैश डिपॉजिट करना या कैश विड्रॉ करना। नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वह ट्रांजैक्शन होता है जैसे आप स्टेटमेंट चेक कर रहे हैं या फिर बैलेंस चेक कर रहे हैं, मिनी स्टेटमेंट निकाल रहे हैं, ये सभी हो जाती हैं नॉन फाइनेंशियल में। नॉन फाइनेंशियल का फ्री लिमिट भी पाँच रहेगा, जो कि मंथ के हिसाब से।
अगर उसी महीना में जैसे आपने पाँच बार बैलेंस या फिर मिनी इंक्वायरी कर लिया है दूसरे बैंक के एटीएम से जाकर, और फिर छठे बार उसी महीना में आप स्टेटमेंट चेक करने जाएंगे, मिनी स्टेटमेंट एटीएम कार्ड इस्तेमाल करके दूसरे बैंक के एटीएम में, तो आपको नौ रुपया पर ट्रांजेक्शन देना पड़ेगा चार्ज। जितने बार भी आप उसी महीना में फ्री लिमिट समाप्त होने के बाद ये सब करेंगे आपको अलग से चार्ज देना पड़ेगा। फिर अगले महीना में आपका फ्री लिमिट उतना ही रहेगा, इसका ध्यान रखिएगा। उसके बाद नॉन फाइनेंशियल इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन, जी हाँ, अगर आप नॉन फाइनेंशियल इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करती हैं अदर बैंक के एटीएम से, तो इसमें भी आपको पाँच फ्री ट्रांजैक्शन मंथ में दिए जाते हैं और इसके बाद होते हैं तो भाई बीस रुपया पर ट्रांजैक्शन दिया गया बताया गया है, जो कि नॉन फाइनेंशियल के बात की गई है, जिसमें लेन देन वाली बात नहीं है। तो ये कुछ अपडेट एसबीएम बैंक की तरफ से दी गई और चार्जेस के बारे में जानकारी दिया गया। ये सब जो लागू हो रहा है वो मैंने आपको बताया। 25 june 2023 से ये सारे चार्जेस लागू हो रहे हैं और जो फाइनेंशियल इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन मैंने बताया एटीएम से विड्रॉ करने पर, वो भी लागू हो रहा। तो इस छोटे से वीडियो में मैंने आपको अपडेट दिया, भला ही ये खुशी की बात नहीं है, लेकिन फिर भी टाइम टू टाइम अपडेट मैं आप लोगों तक दे रहा हूँ। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने साथी दोस्तों तक शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकती हैं। मिलते हैं नए वीडियो में, कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। धन्यवाद।